अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ फ़िश की बहुत डिफरेंट और बहुत टेस्टी सी रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जिसका नाम है फ़िश मसाला फ्राई। देखने में बहुत स्पाइसी सी और बहुत टेस्टी लग रही है और जब आप इसे बनाओगे तो आपको जो है ना वो बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ जाएगा। यहाँ पर ना हमने छोटे मीडियम साइज़ की फ़िश ली है। आठ मीडियम साइज़ के फ़िश के पीस है। अब हम इसको मैरिनेट करेंगे तो यहाँ पर हम ऐड करेंगे वन टीस्पून नमक। नमक ना आप अपने टेस्ट के हिसाब से भी इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। आधे लेमन का जूस जाएगा इसके अंदर। इसके साथ इसके अंदर जाएंगे कुछ मसाले, जिसमें हमने डालना है वन टीस्पून धनिया पाउडर और वन टीस्पून ही इसके अंदर जाएगी हल्दी पाउडर। ये हमें डालना है। वन टीस्पून ज़ीरा पाउडर डालेंगे और वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर इसके अंदर ऐड करेंगे हम। एक लहसुन लेंगे और उसे हमें कद्दूकस करके इसके अंदर ऐड कर देना है। आप बारीक बारीक सा कट करके भी ऐड कर सकते हैं, ये हमें डालना है और फ़िश को ना अच्छे तरीके से सारे मसालों के साथ हमें मिक्स कर देना है। सारे मसाले हमें फ़िश पर अच्छे से कोट करना है और कम से कम हमें इसे आधा घंटे के लिए मैरिनेट करके रख देना है। अच्छे तरीके से मसाला कोट हो चुका है। आधे घंटे के लिए हम इसे फ्रिज में रख देंगे। एक कंटेनर में डालना है और इसे आपने फ्रिज में रख देना है। फ़िश मैरिनेट हो रही है, तब तक हम करेंगे दूसरी तैयारी। यहाँ पर हमने सूखी हुई आठ लाल मिर्च ली है। इसके अंदर हमने गर्म पानी ऐड कर देना है और इसे हमें भीगने के लिए छोड़ देना है। एक पैन में हमने वन टीस्पून ज़ीरा, दो पिंच हमने राई दाना और दो पिंच ही हमने मेथी दाना लिया है। इसे अच्छे से रोस्ट करना है। जैसे ही अच्छी सी खुशबू आ जाएगी, आपने गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देना है। एक मिक्सी जार में हमें इसे डाल देना है और यहाँ पर देखिए लाल मिर्च भी अच्छे तरीके से भीग चुकी है तो यही मिक्सी जार में हमें डालना है। इसके अंदर जाएंगे छः जवे लहसुन के, थोड़ा सा पानी ऐड करना है और बारीक सा हमें पेस्ट बनाकर साइड पर रख देना है। अब फ़िश भी अच्छे तरीके से मैरिनेट हो चुकी है। आधा कप जितना ऑयल डालना है और जो हमने फ़िश मैरिनेट करके रखी थी ना, वो हमें एक एक करके ऐड कर देनी है। स्लो टू मीडियम फ्लेम पर हमें इसे कुक करना है।
एक से दो मिनट बाद ना आपने इसकी साइड को चेंज करना है। फ़िश को पकने में ना ज़्यादा वक्त नहीं लगता है। बहुत अच्छा सा कलर आ जाएगा, साइड को चेंज करना है और एक से दो मिनट के लिए ना आपने इसी तरीके से इसे पकाना है। मैरिनेट करके भी हमने रखा था तो फ़िश को पकने में तो आपको पता है ज़्यादा वक्त नहीं लगता है। अब देखिए दोनों साइड से बहुत अच्छा सा कलर आ गया है, गोल्डन ब्राउन हो गई है। पूरी तरीके से ना हमें फ़िश को कुक कर लेना है। एक प्लेट में हमें फ़िश को निकाल लेना है, सारी फ़िश को हमें एक प्लेट में निकाल लेना है। उसी पैन में देखिए ऑयल भी नज़र आ रहा है तो हमने और ऑयल इसके अंदर ऐड नहीं करना है। ढेर सारा हमें कड़ी पत्ता ऐड करना है और जो हमने मसाला पीस के रखा था ना वो मसाला हमें इसके अंदर ऐड कर देना है। सारा मसाला एक साथ ही हमें डाल देना है। अब स्लो टू मीडियम आंच पर हमें इस मसाले को कुक करना है। वन टीस्पून जाएगा नमक। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालना। फ़िश में भी हमने नमक ऐड कर दिया था। दो मिनट के लिए ढक्कन लगाकर कुक करेंगे और दो मिनट बाद देखिए बहुत अच्छा सा ना मसाला कुक हो चुका है। टू टेबलस्पून इसके अंदर जाएगा इमली का पल्प। इमली को ना हमने गर्म पानी में भिगो के रखा, अच्छे तरीके से भीग चुकी तो हमने ना इसका सारा पानी निकाल लिया और इसे हमने इस तरीके से ऐड कर दिया। थोड़े से हमने इसके अंदर हरे धनिए के पत्ते भी ऐड करने हैं। मसाला भी अच्छे से कुक है और फ़िश भी हमारी ना बहुत अच्छे तरीके से पक चुकी है। अब हम ना आहिस्ता आहिस्ता से सारी फ़िश को इसके अंदर अरेंज कर लेंगे। आपने ना स्लो टू मीडियम आंच पर इस वक्त पकाना है और जितने भी मसाले आपको नज़र आ रहे हैं ना, आपने फ़िश के ऊपर इस तरीके से कोट कर देना है। फ़िश को ना आपने बहुत ज़्यादा छेड़ना नहीं है क्योंकि फ़िश ना टूट जाएगी। तो आपने सारा मसाला इसी तरीके से फ़िश के ऊपर अच्छे से कोट कर देना है और एक से दो मिनट के लिए ना आपने इसी तरीके से इसे स्लो टू मीडियम आंच पर पकाना है। बहुत ज़्यादा आपने इस वक्त कुक नहीं करना है। हरे धनिए के पत्ते ऐड करने हैं और अब आपने गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देना है। फ़िश मसाला फ्राई हमारा बनकर तैयार हो गया है। बॉइल्ड राइस के साथ सर्व कीजिए और जितना भी मसाला है ना आपने इस तरीके से फ़िश के ऊपर रख देना है। बहुत डिलीशियस और बहुत आसान सी रेसिपी है। ज़रूर बनाइए इस रेसिपी को, मुझे अपने फीडबैक दीजिए। रेसिपी पसंद आती है लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और जो मेरे चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करना ना भूलिए। अपना ख्याल रखिए, दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।